जय हिंद साथियों, welcome to the history with Rohit sir, welcome to the Chaitanya academy. दोस्तों, कल रात से जो न्यूज़ आ रही है वो बहुत विचलित करने वाली न्यूज़ आ रही है। आप देखिए इस थंबनेल के माध्यम से आप ये सब समझ पा रहे हैं। हाल ही में 18 जून को यूजीसी नेट की एक परीक्षा आयोजित की गई थी और यूजीसी नेट की परीक्षा में बड़े स्तर पर एक धांधली हुई है, ऐसे कुछ प्रूफ सामने आए थे। उन प्रूफ्स के आधार पर होम मिनिस्ट्री यानी हमारे गृह मंत्रालय ने, जिसके अंतर्गत ही हमारा एजुकेशन मिनिस्ट्री आता है, उस शिक्षा मंत्रालय ने क्या किया था, हमारे इस यूजीसी नेट के पेपर को रद्द कर दिया था। अब स्टूडेंट के सामने इन्होंने आनन फानन में कुछ दिन बाद ही सबसे पहले तो उसको रद्द किया और कुछ दिन बाद ही सबसे पहले उन्होंने एक नई डेट जारी कर दी। ठीक है भाई, विद्यार्थी का यहाँ तक कोई दोष नहीं है, स्टूडेंट बढ़ रहा है अपनी आगे की तैयारी को लेकर के, लेकिन यार तुम चैन से क्यों नहीं जीने दे रहे हो विद्यार्थियों को, चैन से उनको परीक्षा की तैयारी क्यों नहीं करने दे रहे हो? आज मैं इस छोटे से एक वीडियो में आपके इन्हीं सवालों के जवाब लेकर के आया हूं। तो चलिए सेशन को शुरू करते हैं। हमारा मेन मुद्दा है कि क्या अब री एग्जाम होगा या नहीं, क्योंकि सीबीआई का तो ये बयान आ चुका है कि नहीं हुआ था कोई भी तरीके का पेपर लीक, ये सीबीआई की रिपोर्ट आ गई है। सबसे पहले हम कुछ इस तरीके के तथ्यों पे बात कर लेते हैं। देखिए, पहले तो मैं आपको ले चलता हूँ यूजीसी नेट की जो वेबसाइट है ओरिजिनल, इस पर यहाँ आप देखेंगे कि इन्होंने क्या किया, आज तक भी अपनी इस वेबसाइट पर ऑफिशियल कोई अनाउंसमेंट नहीं किया है कि यूजीसी नेट की परीक्षा रद्द हुई थी या यूजीसी नेट की परीक्षा को कैंसिल किया गया है। अगर हम इनकी यूजीसी नेट के लेटेस्ट नोटिफिकेशन को देखें तो लेटेस्ट नोटिफिकेशन इनका 18 जून का ही है, जिसमें इन्होंने प्रेस रिलीज पर एक नोट डाला था कि प्रेस रिलीज किया था for successful conduct of UGC NET June 2024। भाई ये अपना पल्ला झाड़ के फ्री बैठे हैं एक साइड में। अब अगर गवर्नमेंट ने इस एग्जाम को रद्द मान रखा है तो यूजीसी को क्यों ना अपनी साइड पर इसके लिए एक अनाउंसमेंट करनी चाहिए थी। मुद्दा ये बनता है कि यूजीसी ने कहीं ना कहीं इस साइट पर आज तक भी कोई अपडेट नहीं दी है। आप देख सकते हैं पूरे तरीके से यहाँ पर एक भी कोई ऐसा अपडेट आपको नहीं दिखाई देगा। ये सब लास्ट इसका जो न्यूज़ है वो उसी डेट का एक न्यूज़ है, उसके बाद कोई ऐसा न्यूज़ आपको यहाँ पर नहीं दिखाई देता है। आप समझिए कि इसके बाद हम लोग क्या करेंगे। फिर हम बात करते हैं आ, किसी न्यूज़पेपर के लिए, तो इंडिया टुडे की न्यूज़ है, CBI finds UGC NET paper leak evidence doctored, यानी कि यहाँ पे इसका मतलब क्या है कि ये जो एविडेंस था, जो सबूत थे, इनको तैयार किया गया था, फेक सबूत थे, जिन सबूतों के माध्यम पर तो तुम देश क्या चलाओगे, तुम्हें ये नहीं पता कि फेक सबूत क्या है और ओरिजिनल सबूत क्या है। तुम लोग देश की कुर्सी पे बैठे हो, बच्चों के साथ खिलवाड़ कर रहे हो। कब कह दिया एक बार कि भाई पेपर आउट तो पेपर आउट, पेपर कैंसिल तो कैंसिल, क्योंकि ना तो तुम्हें परीक्षाएं देनी पड़ती हैं, ना तुम्हें परीक्षाओं की तैयारी से गुजरना पड़ता है।
अभी मुद्दा ये हो रखा है कि आज सीबीआई जांच इन्होंने करवाई, क्यों ना ये पहले सीबीआई जांच करवाते, 10 दिन के अंदर सीबीआई जांच करवाते, 18 जून के एग्जाम को लेकर के 28 जून को कोई अनाउंसमेंट जारी करते कि भाई ये वाकई में रद्द होगा या नहीं होगा। अब इन सब परिस्थितियों के बीच में आप सोचिए कि एक स्टूडेंट क्या करे, स्टूडेंट को क्या करना है, मैं आपको ये बता देता हूँ जहाँ तक मैं मान रहा हूँ, क्योंकि अभी तक इन्होंने तो क्या किया, कोई ऑफिशियल प्रेस जो है नोट रिलीज नहीं किया है यहाँ पर कि भाई ये एग्ज़ाम हमारे द्वारा रद्द किया गया है। लेकिन ये हो सकता है दोस्तों, अब अपन मुद्दे पे आते हैं, क्या अब री एग्ज़ाम होगा या नहीं होगा। देखो, ना तो आज की डेट में हम लोग आपसे ये कह सकते हैं कि री एग्ज़ाम होगा, ना हम आपसे ये कह सकते हैं कि री एग्ज़ाम नहीं होगा। दोनों ही सिचुएशंस हो सकती हैं, क्योंकि नई एग्ज़ाम डेट तो इनके द्वारा घोषित की गई है। नई एग्ज़ाम डेट में इन्होंने C S I R U G C NET का एग्ज़ाम भी रद्द किया था, एन सी टी का एग्ज़ाम भी रद्द किया है, नीट पर भी सवाल चल रहे हैं, और ऐसी सिचुएशन में री एग्ज़ाम होगा कि नहीं होगा, इन दोनों पोजीशंस में अभी 50-50 चांसेस बने हुए हैं। हो सकता है कि ये लोग क्या करें कि री एग्ज़ाम करवा भी दें, और हो सकता है कि री एग्ज़ाम नहीं करवाएं। तो इससे संबंधित जो कोई भी न्यूज़ है वो आज या कल तक हमारे पास क्लियरली आ जाएगी, क्योंकि CBI रिपोर्ट जब वहाँ सबमिट होगी उसके बाद उनको क्या एक्शन लेना है उस पर एक विचार किया जा सकता है। आप लोग धैर्य रखें, आप लोग परेशान ना हो, अपनी तैयारी को अनवरत रखें, कंटिन्यू रखें, अफवाहों से दूर रहें, क्योंकि अफवाह भरे जो वीडियो आप देखेंगे उनसे आपको प्रॉब्लम्स आएगी। अभी तक इसमें जितनी बातें मैंने की हैं केवल उतनी ही ठोस न्यूज़ है, बाकी के सब लोग अगर कोई फालतू की बात कर रहे हैं तो वो अपने व्यूज़ बनाने के लिए बात कर रहे हैं। आपको पूरे तरीके से ऑथेंटिक जो न्यूज़ होगी वो हम इसी प्लेटफॉर्म पर आपको उपलब्ध करवाएंगे। अगली अपडेट के साथ अगले वीडियो में पुनः मैं आपसे मुलाकात करता हूं। तब तक आप अपनी तैयारी को अनवरत जारी रखिए। जय हिंद।